नबश्कार, मैं हूँ आजायने सतीश वस्थी और आपका बहुत स्वागत करता हूँ लब्विदस्टॉलजी में लब्विदस्टॉलजी यनि आपके अपने जीवन में प्रेम से सम्मंदित किसी भी समस्या का सीधा समाधान इसको बहुत सरलता से, बड़ी सहजता से आप ये भी कह सकते हो कि विवाह के पहले और विवाह की पश्चात की सारी किसारी समस्याओं का सीधा समाधान जहां होता है उसमंज का नाम है लब्विदस्टॉलजी आपके अपने जीवन को और मुल्यवान बनाने के लिए आपको और बहतर बनाने के लिए मैं फिर हाजर हो एक चर्चा में आज मात्मून बात सम्मिलित कर रहा हूँ महिलाएं जिन सिंदूर का इस्तेमाल करती है उसके उपयोग को कैसे लाभकारी बनाया जा सकता है आज मैं बात कर रहा हूँ, मैं चर्चा कर रहा हूँ जिसों आप सिंदूर लगाते हो सिंदूर का वास्तविक क्या उपयोग है और इसके क्या लाब मिल सकते है सिंदूर का वास्तविक क्या मतलब है सिंदूर किस रूप में आपके अपने जीवन में कहां काम करता है उस पर सीधी बात करूँगा मैं सिंदूर से आप किसी को अपने वश्मे कर सकते हो क्या सिंदूर से आप किसी को अपनी तरब खीश सकते हो गया क्या सिंदूर की वज़े से आपकी अपने जीवन में सौभाग की भाग की और प्रारब्द की आपके किसमत की आपकी लकमे बरद्धी हो सकती है सिंदूर क्या प्रारब्द का कारण है सिंदूर क्या वशीक्रण का कारण बन सकता है सिंदूर बहुत महत्तपूर है जीवन में एक चुटकी सिंदूर बहुत कुछ कहता है इसका रुजरंग है न लाल रव्ट वर्न कहते हैंसे सिंदूर पहले तो ये समझ लीजे कि सिंदूर कई एक प्रकार का मिलता है आज चर्चा सिंदूर पर है मैं फिर से आपको याद दिलाता चलू कि बहुत ध्यान से समझना कि आज पूरी की पूरी चर्चा पे सिंदूर को हम समलित कर रहे हैं आपके सौभाग का सबसे पहला गहना सौभागिवती इस्त्रियों के लिए सबसे महत्वूर और सबसे वास्तविक सूचक जो है उनकी अपनी मेरिटल होने के लिए उन्हें अपनी मेरिज होने के लिए ये पता करने के लिए ये मेरिट है की नहीं उसका सबसे पहला सूचक सिंदूर है भैरो जी के उपर अगर कोई शिंदूर लगाता है रविवार और बुधवार को ध्यान से समझना हनुमान जी को जहां मंगलवार और सनिवार प्री है वही भैरो जी के लिए आपको आवश्यक पड़ेगा कि भै आप बुधवार और रविवार को अगर सिंदूर से उनका लेपन करते हैं तो यकीन मानिए कि आपके उपर से राहु केतू की करपा तो होगी ही साथ में आपके अपने जीवन से कुचक्र समाप्त हो जाएंगे पूर रगणना सुरू कर दीजिए आपके आथों के लखीरे जेंच हो जाएंगी किसी सोभाग्वति इस्तरी को सिंदूर के सहित सदक्षिन उसको भोजन कराया जाया और संगार के सामान के साथ सिंदूर दिया जाया तो आपके जीवन में विवाह का योग जल्दी बन जा आपके अपनी प्रेम विवाह के योग बहुत जादा स्पीट में वड़ते हैं। आपके आसपास किसी भी विक्ती के उपर सिंदूर से प्रयोक करना है। इससे पहले एक और महात्रपूर बात समझेगा। अगर आपको लगता है आपके उपर या आपके किसी के उपर किसी ने तंत्रमंत्र किया है किसी ने वशी करन किया है तो उसे पूरी सिंदूर से नहिला दीजे मंगलवार को और फिर उसे शेशनान करने दीजे आप देखिए का पहले दिन से फरक पड़ेगा पसरते वो सिंद